भारत में कोरोना वायरस के संक्रमण के करीब चौंसठ लाख मामले हो चुके हैं। इनमें से करीब एक लाख मरीज अपनी जान गंवा चुके हैं। दुनिया में सबसे तेजी से संक्रमण भारत में ही फैल रहा है। पिछले 24 घंटों में इक्यासी हजार चार सौ चौरासी नए कोरोना मामले दर्ज किए गए, जबकि अठहत्तर हजार आठ सौ सतहत्तर मरीज कोरोना से ठीक हो गए। हालांकि एक हजार पिचानवे मरीजों की जान भी चली गई। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार देश में अब कुल कोरोना संक्रमितों की संख्या तिरसठ लाख चौरानवे हजार हो गई है। इनमें से निन्यानवे हजार सात सौ तिहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। एक्टिव केस की संख्या घटकर नौ लाख बयालीस हजार हो गई और तिरपन लाख बावन हजार लोग ठीक हो चुके हैं। संक्रमण के एक्टिव केस की संख्या की तुलना में स्वस्थ हुए लोगों की संख्या करीब पाँच गुना अधिक है। आईसीएमआर के मुताबिक एक अक्टूबर तक कोरोना वायरस के कुल सात करोड़ सड़सठ लाख सैंपल टेस्ट किए जा चुके हैं, जिनमें से ग्यारह लाख सैंपल की टेस्टिंग कल की गई। पॉजिटिविटी रेट सात फीसदी है। मृत्यु दर में गिरावट। राहत की बात है कि मृत्यु दर और एक्टिव केस रेट में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। मृत्यु दर गिरकर एक दशमलव पाँच छह परसेंट हो गई। इसके अलावा एक्टिव केस जिनका इलाज चल है उनकी दर भी घटकर पंद्रह परसेंट हो गई है। इसके साथ ही रिकवरी रेट यानी ठीक होने की दर तिरासी परसेंट पर है। भारत में रिकवरी रेट लगातार बढ़ रहा है। देश में सबसे ज्यादा एक्टिव केस महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र लगातार कोरोना की सबसे बुरी मार झेलने वाला राज्य बना हुआ है। यहाँ अब तक चौदह लाख मामले दर्ज हो चुके हैं। इसके बाद आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश हैं। इन पांच राज्यों में सबसे ज्यादा एक्टिव केस हैं। एक्टिव केस मामले में दुनिया में भारत का दूसरा स्थान है। कोरोना संक्रमितों की संख्या के हिसाब से भारत दुनिया का दूसरा सबसे प्रभावित देश है। मौत के मामले में अमेरिका और ब्राजील के बाद भारत का नंबर है।